नमस्कार आप देख रहे हैं बोले भारत मैं हूँ आपके साथ मुस्कान से आपको बता दे जनबडी महीने में कराके की सरदी में मौसम बदलता नजरा रहा है इसके साथ साथ मौसम विभाग ने बताया है कि 24 घंटे के अंदर 12 होने की संभाबना भी जताई जा रही है और इ जनबडी महीने के कराके की सरदी के पीच आज एक बार फिर बिहार में मौसम बदलने वाला है बिहार के कई हिस्चों में अगले 24 घंटे में बारिस होने की असार है वही चार जीलो में आज बारिस के साथ साथ ओला पढ़ने की संभाबना जताई गई है आपको बता दे कि मौसंबी भाग ने जो अलर्ट जारी किया है उसके मुताबिक विस्टरन डिस्टर्विंस की वजह से बिहार में साइकलोनिक सर्कूलेशन बन गया है और इसी वजह से 24 गंडे के दौरान कई जगों पर बारिस और उले पढ़ने की संभावना जताई गई है मौसंबी भाग के मुताबिक पश्मी विच्छोप की वजह से कई राज्यों में सोंबार को बारिस और उला पढ़ने की असार है जहां बीते रविबार की सुबह मद्दे बिहार के अधिकांस जीलों में अच्छे बारिस हुई पूरे राज्ये में बादल छाया रहा आपको पता दे कि पटना में रविबार का तापमान अधिक्तम 20 और नियूंतम 13 समलो 60 डिग्री सेल्सिस रिकॉर्ड किया गया है मंगलवार से प्रदेश में बादलो का आना जाना लगा रहेगा इसी के साथ साथ मौसम बिभाग पतना का कहना है कि प्रदेश में पश्मे विच्छोप के कारण फिलहाल बारिस हो रही है बिहार में पतना गया औरंगबाद जोहानावाद नवादा सारन जीलों के अलाबा उतर बिहार के कुछ जीलों में बारिस हुई वही मौसम विभाग ने सुबें के जुहानावाद, नवादा, भोचपुर और सारंजीले में ओला गिरने का अलर्ट मौसम विभाग ने जारी किया है मौसम विज्ञान केंद्र ने 24 जुनवरी को पूरे बिहार के लिए अलर्ट जारी किया इस दोरान समाने से मध्यम बारिस होगी कुछ अस्थानों पर ओला गिरने की भी आसंका है आपको बता दे इसके साथ साथ हम आपको बताएंगे कि कैसा रहेगा आपके शहर और राज्ये में आज का मौसम नियूंतम और अधिक्तम तापमान क्या रहेगा उसी के साथ साथ हवा की गुनवत्ता कैसी रहेगी शुर्योदय कितने वज़े होगा और शुर्यास किस समय होगा हवा की गती कैसी रहेगी अल्टरा वाइलेट सुचकांग कैसा रहेगा ठंडी हवाई चलेगी या फिर आएगा तुफान सुरज के गड़मी से तपिस बढ़ेगी या फिर मौसम के धंड़क आपको राहत देगी आपके आसपास के वातवरन में आदरता और नमी कितनी रहेगी बारिस की संभावना कितनी होगी हर घंटे कैसा रहेगा मौसम का हाल इतना ही नहीं मौसम समाचार और अगले पांच दिनों के मौसम का पुरवानुमान भी चानिये बोले भारत के साथ अगर आपने हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेर नहीं किया है तो हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेर करना ना भूले धन्यबाद